अब कर दोश्तों समझीर क्रिएशन में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं इस तरह का बौटल जो रद्धी में फ्थेक दिये जाते हैं आज मैं आपको इस बौटल में कुम दस्ता बताता बताऊंगे कि बुल रस्ता को बनाने के लिए इस प्रकार के स्लावर से हैं यह रोग मार्केट से मंगाए हैं और इस तरह की स्थर्मा कोल पर दावर में जुए है यलो मैं है और वाइट कलर में है तो हुए दागे हैं है और यह हमें चाकु लिया है और सबके पहले हम इसे यहासे काट करके ऐसे अलग कर जएंगे इसे अधर हम आपको बुलतर्स्त बनाना बताएं अब हम इसके अंदर यह फ्लावर लगाएंगे सब पहले हम यह हैवी कोल लगाएंगे और इसे हम इसके अंदर पैक करेंगे ऐसको बताप है कि अहाँ है ऊ क्गोजिशती है ो ए गो हॉ में नहें घहाँ जा ह०ंज contrat है प्लेपी exceptि फैसे कि खुछे, से घजकाण स्वाल है नच्छता हम त कि राइब आगा, कि बड़े के और हंप मेश GOOD, कि उट़ाई ईुछ राइबना झाल घचता है, राइबना इंप 45 उका भाई राइबस पहले हम इसमें हलका सा फजी पॉल लगा लेंगे और लगाने के बाद इस तरह से हमिश्में चमकीली पंडियां है लगा देंगे ताची धर से थोड़ा सा शाइनिंग आजाए और फिर हम यहां फैवी कोल हमने बेश में डाल दिया है यहां हम इस तरह से रूई लगाएंगे और रूई के उपर हम फिर से एक बार इसमें फैवी कोल लगा देंगे और इस फ्लावर को हम इसमें इस तरह से चिप्ता देंगे और फिर हम इसके साइड साइड में इस तरह से थर्मा कोल डाल देंगे इस तरह से चारव तरफ थर्मा कोल की बोलियां डाल दी है और हम इसे इस तरह से इस तरह से प्लावर कोड़ूं इसके अंदर पैक कर देंगे और अब हम यहां इसे शेपी पूल लगा करके यहां के पैक कर देंगे इस तरह से हम इसे किनारे से जहां से हमने जोड लगाए जोड है यहां वहां से हम इसे चारव तरफ से लगा देंगे इस दो बढ़िए यह हमें लगा दिया और हम इसे जहां पर लगाएंगे बहुझा झाल हम उक्लाइब जर लृझांगे ख्लास हो起ुआ और हम अज़ी तय कुँआ क हम पलत कि युझांगे रज़ रपट के को मैं बलतुर हर दिर ज़ूझा प Means, युझा समय दो और हम और हम घचान सर टो जहां तदे ज़माल कि जहिए ज़ासे हो इस हम जोखने के लिए भीर देंगे ताकि तरह सी तूख जाए विए अजय दोस्तों ये छिप अगया है इसकी अंदर हमने रूल लगाया है रूल के बाद हमने ईसजोटे को चिपकाया है तब जाकर यह अच्छी तरह से चिपा गया है और अब हम मोतियों को पी रो लेंगे इसके अंदर मोतियों की लड़ी डालेंगे करें दोस्तों इस तरह से मोतियों को पीरो करके लड़ी बना ली है और अब हम इसे इसके अंदर इस तरह से डालेंगे करेंगे Łuk और इसे उपर हम यह गुलाब का पूल हम यहां इसे लगा देंगे लोक्तो इसे आप बच्चों के बर्थडे में भी युट कर सकते हैं और अपने घर को भी अच्छी तरह से इसे शजा करके डेकोरेट कर सकते हैं इसे डेकोरेट करदे के लिए यह हमने बिंदी लिया है और इन पंखुरियों को भी हम इस तरह चे डेकोरेट कर सकते हैं देखें दोस्तों यह हमारा कम्प्रीट हो गया यह हमारा फूफ्चूरत प्लास्टिक के बोटल में बच्चों का बर्थडे गिफ्ट तयार हो गया दोस्तों इसी तरह आप बना कर अपने घर को भी डेकोरेट कर सकते हैं और बच्चों के बर्थडे पर भी इसे गिफ्ट कर सकते हैं और इसी तरह हमने एक और बनाया हुआ है यह हमने काच के बोटल पर बनाया है इसमें हमने मोतियों की लड़ी लगाई है और इसमें हमने इस तरह के फ्लावर्स लगाए हैं दोस्तों यदि हमारा यह वीडियो आपको पचंद आया हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारी चैनल संब्रीदी क्रियेशन को सब्स्क्राइब करना ना भूलें दोस्तों यदि आपको हमारा और वी वीडियो देखना है तो हमने डिस्क्रिप्मेंट में लिंक दे दिया है आप उन्हें भी देख सकते हैं आज बस इतना ही दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए डिजाइन के साथ धन्यवाद झाल